नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से हम स्वागत करते हैं हमारे YouTube channel Haryana media news पर।
दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि पहले के ज़माने में और आज के ज़माने में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। पहले एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए आपको कई दिनों का लंबा इंतज़ार करना पड़ता था, मगर आज के दौर में ज़माना इतना हाईटेक हो गया है कि कुछ ही घंटों में आप एक स्टेट से दूसरे स्टेट पर ट्रैवल कर सकते हैं। आज की हमारी वीडियो भी इसी रेल से संबंधित है, तो इसे एंड तक ज़रूर देखें। दोस्तों, आपको बता दें कि इंडियन रेलवे कैटरिंग और टूरिज्म कॉरपोरेशन यानी IRCTC द्वारा दिल्ली में पहले ही हाईटेक बेस किचन तैयार कर लिया गया है। अब इसी बेस पर कानपुर सेंट्रल के साइट में भी एक hi tech kitchen तैयार करने वाला है। जिस तरह महाभारत में संजय ने धृतराष्ट्र को लाइव शो दिखाया था, उसी तरह आपका मोबाइल भी आपके लिए संजय बन जाएगा। किचन में क्या पक रहा है, किस क्वालिटी का बनाया जा रहा है और खाना बनाते या पैक करते वक्त किचन या उसके आसपास सफाई व्यवस्था पर फोकस किया जा रहा है या नहीं, ये सब आप अपनी सीट पर बैठे-बैठे ही अपने मोबाइल से मॉनिटर कर सकेंगे। ऐसा होना ज़रूरी भी था क्योंकि अक्सर रेल में सफ़र कर रहे यात्रियों की ये शिकायत रहती है कि ट्रेन में जो खाना देते हैं उसकी क्वालिटी बहुत लो होती है। कई बार IRCTC की वेबसाइट या रेलवे कॉरपोरेशन के ट्विटर हैंडल पर भी लोगों की ये कंप्लेंट रहती है कि रेलवे का खाना खाकर लोग बीमार पड़ रहे हैं। अब इस टेक्नोलॉजी के विकसित होने से यात्रियों की ये परेशानी दूर हो सकेगी। मित्रों, आप जानते हैं कि हम किचन को लाइव आखिर देख कैसे सकेंगे। इस बेस किचन में होने वाली गतिविधियों पर नज़र बनाए रखने के लिए आपको IRCTC की वेबसाइट पर जाना होगा और वहां जाकर किचन का ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा। एक खास बात, रेल के किचन में जहां खाना पक रहा है वहां के पैकिंग सेक्शन को यात्रियों के लिए ओपन रखा गया है। ऐसा करने की एक वजह यह भी है कि जब तक ट्रांसपेरेंसी नहीं होगी, खाने की क्वालिटी में सुधार नहीं हो सकता। इसलिए रेलवे ने यहाँ के किचन में ट्रांसपेरेंसी रखी है ताकि हम इस बात पर नज़र रख सकें कि पैकिंग के वक्त क्वांटिटी और क्वालिटी से कोई समझौता ना किया जा रहा हो। ऐसा करने से यात्रियों को यात्रा के दौरान बेहतरीन क्वालिटी का खाना मिलेगा। यात्री प्लेटफॉर्म पर लगी एलईडी पर भी किचन की गतिविधियों पर नज़र रख सकते हैं। IRCTC के प्रबंधक अमित सिन्हा का कहना है कि इस तरह की किचन हावड़ा, चेन्नई, मुंबई, बेंगलुरु, पटना आदि जगहों पर पहले से बनी हुई है। इससे खाने की क्वालिटी भी पहले से अच्छी हो जाएगी।
अब बात कर लेते हैं कि इस किचन में क्या-क्या सुविधाएं होंगी। रेलवे की इस नई पहल से खाने को लेकर यात्रियों की शिकायतें काफ़ी हद तक दूर हो जाएंगी। इस हाईटेक किचन में मशीनों की सहायता से एक दिन में करीब-करीब दस हज़ार पैकेट तैयार हो सकते हैं। इसके अलावा इसमें रिवर्स ऑस्मोसिस यानी आरओ का पानी ही खाना बनाने के लिए यूज़ किया जाएगा। इसके लिए अभी प्लांट लगाया जा रहा है। यात्रियों की सेहत का ध्यान रखते हुए इस किचन में खाने में यूज़ होने वाली चीज़ों की टेस्टिंग के लिए एक टेस्टिंग लैब भी स्थापित करने का विचार किया जा रहा है, जिसके ज़रिए सामग्री की अच्छे से जांच हो सके। किचन के कार्यालय से बिल्कुल साथ ही पैकिंग, स्टोर आदि सेक्शन भी होंगे। इस किचन में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कैमरे भी लगाए जाएंगे। इसमें अपलोड किए गए सॉफ्टवेयर के हिसाब से ये कैमरे काम करेंगे और इससे होगा ये कि कर्मचारी अगर किचन में प्रोटोकॉल फॉलो नहीं करते या फिर बिना सर ढके किचन में आ जाते हैं तो ये कैमरा स्क्रीनशॉट लेकर अपने आप ही दिल्ली में बैठे अधिकारियों के पास भेज देगा। इसके अलावा हमारी एक बहुत बुरी आदत होती है कि हम खाने को बहुत वेस्ट कर देते हैं, जबकि हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। मगर IRCTC ने इसका भी तोड़ निकाल लिया है। ये निर्णय लिया गया है कि जो खाना बच जाएगा उससे खाद बनाई जाएगी। इसके लिए कैन साइड में एक वर्मी कंपोस्ट प्लांट भी लगाया जाएगा। 40 टी युक्त कॉम्बी ओवन, 150 लीटर की क्षमता वाले ब्रेड पैन, बॉइलिंग केटल, रोटी मेकिंग मशीन, इन सभी हाईटेक मशीनों का उपयोग इस किचन में किया जाएगा ताकि हज़ारों लोगों का खाना बनाने में दिक्कत ना आए और काम जल्दी से हो जाए। दोस्तों, ये किचन लगभग चार पाँच महीने के अंतराल में तैयार हो जाएगा। इसमें करीब डेढ़ करोड़ रुपए की लागत आएगी, जिसमें से पचास लाख रुपए से किचन का निर्माण होगा और एक करोड़ रुपए से मशीनें लगाई जाएंगी। किचन में काम करने वाले स्टाफ की संख्या होगी करीब पचपन और मशीनों और कर्मचारियों के सहयोग से हर रोज़ दस हज़ार लंच पैकेट तैयार किए जाएंगे।